नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर मीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि रैजो टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है रैजो टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और रैजो टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं रैजो टैबलेट पेट में उत्पन होने वाले एसिट की मात्रा को कम करती है रैजो टैबलेट का उप्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधस्मी होने पर, खती डकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर रैजो टैबलेट का उप्योग किया जाता है। Rego Tablet को Dr. Antibiotic दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वज़ा से होने वाले Side Effects को कम करने के लिए भी लेने की सलाह दे सकता है. जैसे दर्द को कम करने के लिए उप्योग की जाने वाली दवाओं की वज़से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है इसलिए इन side effects को रोकने के लिए भी आपका Dr. Rego tablet को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है ज्यादातर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य side effects में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वजह से ये side effects ना हो इसलिए आपका Dr. Rego tablet को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सला दे सकता है इसके अलावा Rego tablet का उप्योग कुछ medical conditions जैसे gastric ulcer, acid reflux और Jolinger-Ellison syndrome को ट्रीट करने के लिए भी किया जाता है जोलिंगर-Ellison syndrome एक ऐसी स्थिती है जिसमें पेट में acid का उत्पादन बहुत अधिक होता है Rego एक brand name है Rego tablet के अंदर salt composition rabiprazole होता है Rego tablet 10 mg और 20 mg की strength में available है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले अब हम discuss करेंगे की Rego tablet की वज़र से क्या side effects हो सकते हैं वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Rego tablet की वज़र से कोई side effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में Rego tablet की वज़र से कुछ सामान्य side effects हो सकते हैं जैसे पेट में दर्द, पेट से गैस निकलना, मुँ में सूखापन, सिरदर्द, शरीर की मास्पेसियों या जोडों में दर्द होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती है। इसके अलावा रैजो टैबलेट की वज़से कुछ व्यक्तियों में कप्स की समस्या भी हो सकती है। लंबे समय तक रैजो टैबलेट का सेवन करने से, यानि कई महीनों या कई सालों तक रैजो टैबलेट को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B, 12, कैल्शियम, आईरन और मैगनेशियम की कमी हो सकती है। इसलिए डॉक्तर की सलाह के बिना रैजो टैबलेट को 2 सपता से अधिक नहीं लेना चाहिए। लंबे समय तक या दिन में कई बार रैजो टैबलेट को लेने से औस्कियो पोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है। औस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड़िया बहुत ही कमजोर वा अंदर से खोखली हो जाती है। रैजोटैबलेट की वज़े से औस्टियोपोरोसिस तभी होता है, जब रैजोटैबलेट का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए। अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से रैजोटैबलेट को ले रहे हैं, तो आपको कैलशियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए। ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके। या आपको कैलशियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवत भरपूर मात्रा में करना चाहिए। और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की रैजो टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेर होता है। 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर रैजो टैबलेट को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सला देते हैं। रैजो टैबलेट को खाना खाने से कम से कम एक घंते पहले लेना चाहिए। लेकिन ज्यादा ज़्यादा चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका रैजो टैबलेट से समबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं